कि नमस्कार विशेश्ट देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ गौरव के पांडे खुले में शौच करने गए तो बीमारियां हो सकती हैं और बीमारियां फैल सकती हैं खुले में शौच करने गए तो वह बहुत अनहाईजिनिक हो सकता है और उससे बहुत तरह की परिशानियां हो सकती हैं यह हम सब जानते हैं लेकिन एक नया परमान एक नया आदेश आपसे स लाल निशान लगा दिया जाएगा आपके राशन कार्ट पे अगर आप खूले में शौच जाते हैं तो और राशन मिलना आपको हो जाएगा बंद इससे पहले भी एक फर्मान आया था कि अगर खूले में शौच करने गए तो नौकरी नहीं मिलेगी सरकारी यह रिपोर्ट द हर्याना को खूले में शौच मुक्त बनाने के लिए सरकार की सासा तप्रशासन की भी जोड़दार तयार्या है जिसके बानगी हर्याना की यमुननगर जिले में दिखी अब यमुननगर जिले में खुले में शौच जाने वालों को राशन नहीं मिलेगा और वे सरकारी राशन से जब तक बंचित रहेंगे तब तक सौचाले नहीं बनवाले थे राशन के लिए 140 जरूरी फुले में शौच गए तो अब खेर नहीं ना मिलेगा सरकारी राशन ना मिलेगी सुविधा यमुननगर प्रशासन का जिला इसकर पर बड़ा फैसला फुले में शौच जाने वालों को नहीं मिलेगा सरकारी राशन इन लोगों की पहचान कर राशन कार्ड पर लगाई जाएगी लाल मुहर लाल मुहर का मतला होगा उस घर में सौच जाले नहीं है जिनके घर में नहीं होगा सौच जाले उन्हें नहीं मिलेगा राशन लाल मुहर वाले राशनकार्ट धारकों को कोई सरकारी सुवेधा नहीं मिलेगी नवंबर तक यमुना नगर को खुले में सौच मुक्थ बनाने का लक्ष्य रखा गया है पंचायतों के बाद खुले में सौच करने वालों पर प्रशासन सक्त हो गया है हम लोगों का टार्गेट यही है कि जिले को हम एक नवंबर पर मानने मुख्य मंत्री जी के द्वारा इसको ODF free डिकलेर करवा दें यानि कि खुले में सोच से मुक्थ हम इसको डिकलेर करवा दें जिलासतर पर ये निर्ने लिया गया है कि जो भी खुले में शोच में जाएगा उसके फार्म पर लाल की एक मोहर लगा दी जाएगी यदि लाल मोहर लगा दी जाएगी तो जब तक वो टॉलेट नहीं बनवा लेता तब तक उसको राशन नहीं दिया जाएगा ये कोई पहला मामला नहीं है जिब सरकार ने अपनी मुहिम को सफल बनाने के लिए खुले में शौच जाने वालों कर सखती दिखाई हो इससे पहले हर्याना सरकार ने खुले में शौच जाने वालों को नौकरी नहीं देने का नियम लागू किया था नियम डिस्ट्रिक रूरल डिवलेप्मेंट एजनसी कुरुक्षेत्र की ओर से ब्लॉक कॉडिनेटर्स और मोटिवेटर्स के परद पर आविदन के लिए जारी किया गया था इसके लावा हर्याना को खुले में सौच मुख बनाने के लिए सरकार तमाम कोशिश कर चुकी है ऐसे में सवाल उपने लाजमी है कि खुले में सौच करने वालों पर फ्रशासन की सक्ति से होगा बतला क्या खुले में शौच जाने वालों को राशन ना देना सही फैसला है राशन पर गाज गिरने की डर से खुले में शौच जाना होगा बन प्रशासन के कड़े कदम से हर्याना बनेगा खुले में शौच मुगत राज seconds सर्पंच बनना हो या पंच ब्लॉक समिती के चुनावर लड़ने हो या सरकारी नौकरी चाहिए खुले में शौच आप नहीं जाते हैं इस बात को सर्टिफाई करना होगा आपके घर में शौच आले है या आपको सर्टिफाई करना होगा लेकिन अब साथ ही साथ राशन अगर आपको चाहिए और आप यवुना नगर में रहते हैं तो आप गलती से भी पकड़े मज यह खुले में शौच जाते हुए नहीं तो लाल निशान लगा दिया जाएगा आपके राशन कार्ट पर पीके फिल्म देखी होगी आपने वह कहत हैं तो ठपा आपके राशन कार्ट पर लगा दिया जाएगा चलिए हम चर्चा शूरू करते हैं सुरेंद्र स्वामी जी पॉलिटिकल एक्सपर्ट की तौर पर हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं सुरेंद्र जी इस वैसले को आप कैसे देखते हैं नहीं मैं तो इसे अच्छे रूप में देखता हूं और लोगों को भी इसको अच्छे ही रूप में देखना चाहिए कुछ चीजें होती हैं जो सरकार आपके हित्मे करना चाहती हैं और वो चाहती है कि आपका रहन से इनका इस्तर ठीक हो देखने में अच्छा लगे खुले में शोच जाना तो हमारी इतनी तस्वीरें विदेशों में छपती है, रेल की पट्री पे लोग बैटे हुए हैं, और वो कोई एक अच्छा सीन, कोई देश की एक अच्छी छवी नहीं बनाता है, फिर हाइजनिक भी नहीं है, बेमारियां भी इससे होती हैं, और घर में अगर शोचाले नही तो फिर महिलाओं को विशेश रूप से परिशानी होती है, तो क्या है कि कुछ ही हमारी एक आदत रही है देश में कि लोग बाहर जाते रहें, तो इस पर इतना कभी ध्यान दिया नहीं कि भी शोचाले होना चाहिए, अब ये विभिन तरीके हैं जिनको ये करके कि लोगों में एक इंसेंटिव आये कि हम लोग बना लें, जो बच गए हो बना लें, तो इसलिए इसको इस रूप में देखना चाहिए, जैसे अब हेलमेट पहन ये नहीं तो आपका चालान होगा, अब कोई सरकार को तो फायदा है नहीं, आप हेलमेट नहीं पहनेंगे, आपी का फा क्रोसिंग पे रुकने वाली बात है, या आप कहीं रेलवेड टिकेट लेते हैं, आप हॉस्पिटल में जाते हैं, आप कहीं पासपोर्ट में लाइन में खड़े होते हैं, तो एक यलो लाइन होती है, यह आप यहां इनतजारिक, तो हमारी आदतें सुधरें, हम अपनी सु देवाले से पहले शौचाले का बयान जब नरेंदर मोदी ने दिया था, चुनाओ का वक्त था, चुनाओ का दोर था, आपको याद होगा वो, उसके बाद बहुत अलग अलग तरह के प्रतिक्रिया आये थी, और क्योंकि नरेंदर मोदी एक ऐसी पलिटिकल पार्टी से हैं जिसका बहुत जादा एजंडा जो है, वो हिंदुत और धार्मिक ये एक एवेज एक छवी सी बनी होई थी उस वक्त खास तोर से, और ऐसे में उन्होंने ये जो बयान दिया, उसे बहुत पस्ट था कि वो एक विजन लेकर चल रहे हैं और वो चाहते हैं कि ये शौचाले ह हर घर में बन जाए, उसके बावजूद दो साल बीच जाने के बाद भी, क्या उनको उनके प्रशाश्चन ने उस तरह से सपूर्ट किया आपको लगता है? नहीं, प्रशाश्चन देखिए, इसकीम है, यूजना है, उसमें फंड है, लोगों को कहा जा रहा है, बनाने के लिए कहा जा रहा है, लेकिन आप सोचे जिस देश में, मतलब 60-70 प्रतिशत, क्या मैं तो कहूंगा 80 प्रतिशत तक लोग, खुले में शोच जाते हूं, तो उनके लिए तो एक थोड़ा वक्त तो लगेगा, अभी करीब दो करोड शोचाले पिछले दो साल में बने हैं, तो इसी रफतार से बनते रहेंगे, तो बहुत जादा टाइम लगेगा, लेकिन फंड्स भी और बनाना भी और जैसे, यह हम जब तरक देते हैं, यह मैंने आक लेकिन इतने बड़े देश को अगर आप देखें, तो हमारा जो सिस्टर बहुत खूबसूरती से डेवलप्ट है, पंचायत है, पंचायत तक में है, ब्लॉक समितियां है, और मतलब इतने छोटे छोटे डिविजन्स हैं, कि बहुत आसानी तक हर किसी को अपना काम दिया द गर में, कि जैसे मैंने कहा ना, कि हमारी प्रायर्टी नहीं है, तो लोग सुखते है, ठीक है, क्या जल्दी है, बनवा लेंगे, क्या जल्दी है, बनवा लेंगे, अब जैसे मान लीजिए, एद्यूकेशन पर आया, पहले फैमली प्लानिंग को लेके आया, कि लोकल इस इलेक्शन में, दो से ज्यादा बच्चे होंगे, आप चुनाव नहीं लड़ सकते, अभी आया, कि भई, आप दसवी बार भी पास नहीं होंगे, तो आप चुनाव नहीं लड़ सकते, तो उसका परपस यह होता है, कि भई, शिक्षा को बढ़ावा दे, जो महिलाएं आ सकती है, आर्थिक मदद कर सकती है, जो करने को तयार है, तो ये लोगों को आगया नहीं होता है, लेकिन इसमें प्रशाशन का फेलियर आपको नहीं लगता है, क्योंकि बहुत स्ट्रिक्ट जो है, वो निर्देश दिये गए हैं, कि आपको इसको प्रमोट करना है, स्योजन है, मुझे नहीं लगता, नहीं, रैपिड स्पीड तो देखिए, मैंने जैसे कहाना कि हमारे देश में काम की एक चाल है, सरकारी काम में चाल है, तो आप ये एक्सपेक्टेशन हम नहीं रख सकते कि कोई भी काम है ओवरनाइट हो जाएगा, लेकिन फिर दो साल वक्त होता ह हो, हेल्थ का मसलρά हो, और चीजएं, क्योंकि वो चीज़ें सरकार को करनी है, यहाँ पर ये चीज़ें जनता को खुद अपने घर में शौचाले बनानाएगाना है, चाल हुआ कर लेकिन जो प्रकारे बनाने वाली है, ज connectors कालना लिग करना है, हरीश कहली यमना नगर सामा थ हरीश इस आदेश के बाद वहाँ जो लोग हैं आम लोग हैं उनकी क्या प्रतिक्रिया आ रही है हरीश आवाज मिल रही है आपको जी इस आदेश का लोगों में किस तर इस लोग कैसे ले रहे हैं इसको क्या प्रतिक्रिया है उनकी तो क्या लोगों से यह communication gap क्यों है हरीश क्या आधिकारी जाते नहीं है करने की कोशिश नहीं करते हैं उनको सम्झाने की कोशिश नहीं करते हैं अंगनबाडी वर्कर्स हैं पंचायत है सर्पंच पंच अरिकारियों की बड़ी पौच है क्या इपने पाइदा है जो कि बनूएंगे और उसको बावजूद भी नोगी स्पोंद कर रहे हैं और उसको बावजूद ऑखने क्दम उठाते वह लोगों में को थोड़ी चिश्क्ति जो भी देखती अपने घर में सचले नहीं बनुएगा उसके जो है राशन गान में उसको जो जो राशन नहीं द है परिशाशन ने कि इतने पर्संट लोगों के घर में उंका टार्गेट को यह अकड़ा साजा किया है कुछ कईम जाया है इसी को देखते हुए है ठीक में यह बहुत स芳 celery एक चोटा सा ब्रेक लेते हैं ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस पर चर्चा आगे बढ़ाएंगे है कि हमारे संस्थान द्वारा अनेको सामाचिक भलाई के कारिकरम चलाए चाह रही है यदि कोई व्यक्ति नौकरी पाना चाहता है और हमारे संस्थान से जुड़कर कारिकरना चाहता है तो वो नीचे देगए पते पर संपर कर सकता है संस्थान द्वारा न्युक्त व्यक्ति को अपनी शहर में रहे कर ही कारिकरना होगा संस्थान को हर शहर और गाउं में महेंती व्यक्ति की आवशकता है मासिक न्यून्तम वेतन 15,000 हमारे संस्थान द्वारा जो भी नौकरे के लिए इस्तरी और पुरुष एप्लाई करना चाहता है तो संपर्थ करें हमारा पता है हमारा पोल नंबर है सिरसा में अब खत्म हुआ अंतर राश्ट्रे स्तर की शिक्षा का इंसजार MDLR ग्रूप लेकर आए है MDK International School हर्याना के हरित क्षेत्र सिरसा में विश्विस्तरिय शिक्षा की खास पहचान MDK International School Cambridge University London से जुड़े सिरसा के इस पहले रेसिदेंशल कम डे बोरिंग स्कूल के डिरेक्टर है Cambridge Exams के आकिलन करता Mr. Lawrence Frey विश्विस्तरिय शिक्षा के साथ MDK स्कूल में है Air Condition Campus और दूसरी आधोनिक जरूरी सुविथाएं पुस्तकों से परिपून लाइप्रिरी और एक Spacious Cafeteria जिसमें बच्चों के लिए मिलेगा Healthy खाना MDK International School की विश्विस्तरिय खेल एवं अन्ने सुविथाएं आपके बच्चों का स्वास्ते एवं जहो मुखे विकास सुनिश्शित करती हैं तारकेश्वरम धाम के नस्दीक रान्या रोड सिरसामे अधिक जानकारी के लिए संपर्थ करें अधिक जानकारी के लिए सब कोजिए अधाया एक तो अधिक जाएं आप अधिक फामा हुझे कितीनी मेरी नहीं ये साथ ने पर्ट्रीबर को जाएं हमारी जो मान है वह जश्टेश्वरम से वह पूरी की जाएं किसानों के हिपी बात करें इस लिएं खेतों में खुश हाली लाएं बोपाराय बोपाराय घर घर पाली पहुचाएं बोपाराय बोपाराय सालों साल चलता ही गाएं कम वोल्टेज में भी मोटर स्टार्ट करें बे आवाज सालों साल चलने वाला बोपाराय मोटर स्टार्टर में आपका कि वो गया थो जाय थेंक यू पता का चाई गजब का स्वार वो पहस ही क्या जो बेबाक ना हो वेवस्था में कितना सुधार आया कैसे जस्टिफाइड करेंगे आप इतने लंबे समय तक सांसद रहे लेकिन अपने ही इलाके में हालात सही नहीं तेरा एहम सवाल ये है कि क्या राजणिती करने से वाइदे करने से बताव आजाएगा वो तरक ही क्या जो धोस ना हो अरे वो अपने परिवार लेकर सडकों पर है किस से जवाब मांगे राजणितिक रोटियां अभी भी सेकी जा रही है अपकी सरकार पिछली सरकार पर फूसरी सरकार पिछली सरकार पर सवाल बड़ा है लोगों की जरूरत को मैसूस कब किया जब वोट चाहिए थे तब मैसूस किया वो समवाध ही क्या जिसमें समवेदना ना हूँ तेखिये मुद्दा नवजोत सिद्दू के साथ कि विना शौचाले राशन नहीं मिलेगा क्योंकि एक लाल ठपा लगा दिया जाएगा आपके राशन कार्ट पर अगर आप खुले में शौस्ट करते हुए पकड़ेगा और इसकी जिम्मेदारी और जवाब देही किसकी दी गई है अंगनबाड़ी वरकर्स की और पंचायत कि यह जिम्मेदारी होगी कि वह अपने लाके में सुनिश्चित करें कि कोई खुले में शौस्ट करने नहीं जाए कई ऐसे लोग भी है जिनके घरें घरों में शौस्टाले भी है फिर उनकी आदत है वह एक तक टहुता नहीं है बाहर जाना पड़ता है तो यह कैसे बनने इसलिए मैं कहना चाहरा था उस समय कि शोचाले होना इस बात की गारेंटी नहीं है कि आप बाहर शोच के लिए नहीं जाएंगे तो उसमें तो आपको अलग से कारवाई करनी पड़े जैसे बाल बैट बाल लेके जाएंगे जो करा उसे मार ये दूर से लेकिन इसमें एक बात जरूर है कि वह तो यमना नगर का लोकलाइज डिश्यू है तो आप या तो आपके रिपोर्टर बता सकते हैं या सरकारी में कि यह जो राशन बंद करेंगे तो जनरली गाउं में आजकल सभी लोग तो राशन लेते नहीं जो गरीब तबका है ज्याद परिये सब्सक्राइब आप उसे एक बार अवेर्नेस के लिए हम जानना चाहते हैं कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि खुले में शौच जाने से क्या-क्या प्रॉब्लम सो सकती है बिशी बात यह है खुले में शोच प्रेटली एक इस जिए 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 ना ऑना आईज सब्सक्राइब आप करते हो तो उसको बंद नहीं हो तक उसको बंद नहीं हो सकतार उनको पहलाइज नहीं कि लिए उसके लिए गौवर्मेंट को आटरेटिव सोच नहीं है सब्सक्राइब नहीं होते हैं तो इस प्रकार का इसको यह कि यह तो तुगलासी फारवान मेंने है जो यह कि नहीं दिकार दिया गुर्ण करते हैं आशन नहीं मिलेगा वोने आप जक्ते रहें कि आप पैसे नहीं दिया इसमें कि आपने सरकार का फरज भी बनता कि सरकार भी प्रवाइड करें आप जो कह रहे हैं आप जो कह रहे हैं आप की कॉम्मीटी सोचले होना चाहिए लेकिन यह इंपोर्समेंट जैसे कई कानून है अभी हम चर्चा कर रहे थे ब्रेक में कि हलमेट पहनना उससे सरकार वो कोई फायदा नहीं लेकर आप हलमेट नहीं पहनते तो आपको पनिश करती है सरकार तो इस तरह की चीज़ें तो करनी पड़ेंगी ना अगर लोग नहीं सुन रहे तो कानून लगातर पैनलाइज करेंगे आप कि अपरोच होता है और कई बीमारियां जो लग जाती जो नहीं होना चाहिए मैं चाहिए जो सदियों वह था उसका आदत को भी सुधारने में समय लगा टाइम देना चाहिए ठीक है डॉक्टर संजय शर्मा बीजेपी से हमारा साथ इस वक्त सून लाइन पे हैं संजय जी एक बाद बताई है कि सरकार ने बहुत सारे जैसे स्कीव चला रखी है आपको लगता है कि इस तरह से इंफोर्स करना ठीक है करना चाहिए कि संजय जी आवाज भूड़ी आपको स्वामी जी आप से चाहेंगे एक फाइनल कमेंट की और क्या क्या हो सकता है संछेप में लेकिन लोग खुले में ना जाएं इसके लिए जैसे एक बात अच्छी दया जी ने बीच में बताई थी कि वही एक की सर्वे तो होना ही चाहिए जैसे मैंने कहा कि जादातर ये गरीब टपके के लोग होंगे और उनकी इस्तिती बनाने की है या नहीं है उनके पास जमीन है या नहीं है हाला कि मैंने नहीं समझता कि ये को इतना बड़ा इशू गाउं में होना चाहिए फिर भी ये भी इशू फ्लैग होने चाहिए कि लोग क्यों नहीं बना पा रहे हैं कि परेशानिया क्या है अगर ये सिर्फ ये कि अच्छा कौन बनाए तब तो ये एक अच्छा है ये कोई तुगलकी फर्मान में इसको नहीं कहूंगा तुगलकी फर्मान नहीं लेकिन इसके बहुत सारे और भी रीजन्स हो सकते हैं उन फैक्टर को भी देखना होगा कि लोग क्यों नहीं बनवारा है बहुत शुक्रिया सर आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए लेकिन एक बात जो हम सब बार बार जानते हैं और कहते रहते हैं कि खुले में शौच जाएंगे तो आपको भी परिशानी होगी आपके चाहने वालों को भी आओगी आपके अपनों को भी होगी आपके बच्चों को आपके माता पिता आपकी पत्नी को भी हो सकते हैं तो सोचिए का जरूर और सरकार अगर मदद कर रही है तो क्या जरूरत है खुले में जाने की फिलह लितना ही नमस्कार कि जाओची आपके नमस्कार